Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का जो मेरा वीडियो है वो Canada टेम्परेरी रेजिडेंस के बारे में है। हर साल हज़ारों लोग इंडिया से Canada का टेम्परेरी रेजिडेंस वीज़ा जो है वो अप्लाई करते हैं, चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा है, चाहे वो विजिटर वीज़ा है, चाहे वो टूरिस्ट वीज़ा है, या वो फिर पेरेंट्स का या ग्रैंड पेरेंट्स का वीज़ा ही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उसको सब्सक्राइब कर लो और अपना बेल बटन आइकॉन जो है उसको ऑन कर दो, ताकि जब भी मेरे नए वीडियो आए आपको उसके अपडेट मिल सकें। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया कि हर साल हज़ारों ही टेम्परेरी रेजिडेंस वीज़ा की फ़ाइल्स इंडिया से Canada के लिए लगाई जाती हैं और इस साल जो भी फाइल्स लगे ज़्यादातर रिज़ल्ट जो था वो कंप्यूटर बेस्ड था और लोगों को नेगेटिव रिज़ल्ट ही देखने को मिला। उसमें से मेन रीज़न यही थे कि आपका purpose of visit and family ties या कुछ फाइनेंशियल रीजंस के ही उन्होंने रीज़न दिए। लेकिन अब Canada ने जैसे बोला है कि टिल मार्च वो अपना सारा backlog जो है उसको फिनिश कर देगा, तो इससे कुछ होप है कि जो आने वाले मार्च के बाद अप्रैल मंथ से जो फाइलों की प्रोसेसिंग है फाइल्स की वो स्मूथिंग हो जाएगी, जैसे नौ दस नॉर्मल रोड हो जाएगी हर चीज़, हर चीज़ का जो रिज़ल्ट है फाइल्स का, चाहे वो study visa है चाहे विजिटर वीज़ा, उसका रिज़ल्ट फास्ट हो जाएगा। अगर हम बात रिजेक्शन की करते हैं तो मैंने काफ़ी सारे कैप्स नोट जो हैं वो देखे हैं, उनमें मेन जो आता है कि पर्पज़ ऑफ विजिट उनको क्लियर नहीं होता। तो पर्पज़ ऑफ विजिट के बारे में बोलना चाहूँगी, अगर आप किसी फैमिली मेम्बर, आपका ब्रदर सिस्टर भाई या पेरेंट्स बच्चों के पास जा रहे हैं तो थोड़ा सा अपनी फ़ाइल को ध्यान में रखकर लगाएँ। उसमें तो सबसे बड़ी मिस्टेक ये कर देते हैं कि कई बार जो आप ड्यूरेशन ऑफ स्टे डालते हैं वो बड़ा लंबा डाल देते हैं, कई बार 90 days, 80 days, more than 100 days भी डाल देते हैं। तो वो इतना नहीं डालना कि तब वीज़ा अफसर या जो भी फाइल आपकी अगर एक्सेस कर देखता है तो उसको लगता है कि ये तो मतलब घूमने जा रहा है कि वहाँ रहने जा रहा है। तो ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है कि आप जो फाइल्स में इतने ज़्यादा ड्यूरेशन दिखाते हो, ड्यूरेशन ट्राई करें कम से कम हो। जो ड्यूरेशन आप डाल रहे हो वो एक जस्टिफाइड लगे उसको और नॉर्मल लगे आपके पर्पज़ ऑफ विजिट से कि आप जेन्युइन ही विज़िट कर रहे हो, आप वहाँ पर रहने नहीं जा रहे। और आप कोशिश करें कि आपके जो अदर फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, लाइक आपके बिजनेस डॉक्यूमेंट हैं, अगर आप बिजनेसमैन हो, अगर जॉब में तो आपकी जो जॉब के रिलेटेड आपकी सर सैलरी स्लिप्स हैं, आपका कोई जॉब का कोई रिकॉर्ड है, कोई अपॉइंटमेंट लेटर या कुछ एनओसी वगैरह ले रहे हो, वो प्रॉपर आप लगाओ। आपकी जो इनकम टैक्स की रिटर्न है वो विद कंप्यूटेशन हो और आपकी बैंक बैलेंस जो है वो आपकी एज़ पर इनकम टैक्स वो मैच कर रहा हो आपके प्रोफाइल से। अगर आप ट्रैवल्ड हैं तो मच बेटर है कि आप अपनी जो है ट्रैवल हिस्ट्री भी लगाओ और कई केसेस में मैंने ये देखा है कि कोई सिंगल पर्सन ही लगा रहा है, चाहे वो अपनी ब्लड रिलेशन को मिलने जा रहा है, तो उनमें ये आता है कि आपकी फैमिली टाइज नहीं है इंडिया में कुछ है, आप मतलब सिंगल हो तो वहाँ जा रहे हो तो उनको वीज़ा नहीं मिलता। तो उनके लिए तो मेरा एक सजेशन है कि आप जो अपनी वीज़ा अप्लाई कर रहे हो तो अपनी प्रॉपर फाइल को, मतलब ये नहीं कि अब रिज़ल्ट आने लग गए तो आप फाइल लगा दी, थोड़ा सा आप फाइल को टाइम दो, थोड़े से आपके फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग करो, आपकी I T R strong हो, आपका अगर एग्रीकल्चरिस्ट हो तो आप अपने प्रॉपर जे फार्म वगैरह लगाओ, हो सके तो अपनी जो ट्रैवल हिस्ट्री है वो अच्छी वेल ट्रैवल हिस्ट्री, आपका जो पासपोर्ट है वेल ट्रैवल्ड हो। दो चार कंट्रीज़ कम से कम, यूरोप भी आप कोशिश कर लो कि आप यूरोप का वीज़ा लगवा के ही Canada करो, तो आपको जो रिजेक्शन है वो नहीं आएगी। और जो आप बैलेंस सर्टिफिकेट लगाते हो बैंकिंग में अपना फाइनेंशियल्स दिखाने के लिए, सी ए रिपोर्ट वैल्यूएशन बना लेते हो, लेकिन जो बैंक सर्टिफ बैलेंस सर्टिफिकेट लगाते हो उसका कोशिश करो आप अपनी जो है वो बैंक की स्टेटमेंट लगाओ सिक्स मंथ्स की, जिसमें प्रॉपर एंट्रीज जो हैं वो आपको उसको लगे कि हाँ इसमें अगर जो आ रहा है पैसे उसके अकॉर्डिंग ये सेविंग भी कर रहा है, वो आपकी एज़ पर आईटीआर जो है सब कुछ मैच भी है। अगर आपका जो फाइल है वेल प्लान तरीके से लगा रहे हो, अच्छे उसको एक ऑर्गेनाइज्ड वे में लगा रहे हो, और सबसे बड़ी बात है कि अच्छे कंसल्टेंट की सुपरविज़न में लगा रहे हो, तो आपके वीज़ा के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आपको भी कोई विजिटर वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा, किसी भी वीज़ा के कंट्री के बारे में भी अगर अदर देन Canada भी कोई आपको कोई राय लेनी है हमसे, कुछ प्रोफाइल डिस्कस करना है, तो नीचे हमारे नंबर जो हैं वो फ्लैश हो रहे हैं, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो के लिए इतना ही, जल्द ही मैं अपनी नई वीडियो लेकर आपके पास आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू, गुड डे।